घर और किचन के काम को करने में हम चाहे कितना भी एक्सपर्ट हो, कुछ यूजफुल किचन टिप्स की मदद ले ले तो काम आसान और बेहतर हो जाता है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Priti Rasoi में। तो आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे ही यूजफुल किचन टिप्स लेके आई हूँ जो आपके काम को आसान और बेहतर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कपड़ों को सही तरीके से फोल्ड करके रखा जाए तो थोड़े से जगह में ज़्यादा कपड़े रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको कुर्ती को फोल्ड करने का तरीका बताती हूँ। तो उसके लिए हमें कुर्ती को इस तरीके से फैला लेना है। कुर्ती के आगे के साइड को हमें अंदर की साइड रखना है और नीचे से हमें थोड़ा सा कपड़ा अंदर की साइड फोल्ड कर लेना है। दोनों आस्तीन को इस तरीके से पीछे की साइड रख देना है। उसके बाद दोनों साइड को लंबाई में इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। तो ये हमने इसको फोल्ड कर लिया है। अब इसके गले के साइड को उठाते हुए हमें दो फोल्ड लगाना है कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप मेरे वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं, मुझे खुशी होगी। तो ये हमने जो फोल्ड किया था ना कुर्ती को नीचे की साइड से, उसे हमें खोलते हुए उसके अंदर हमें पूरा कपड़ा डाल देना है। तो ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा। अगर आप कहीं जा रही हैं, बैग में ज़्यादा कपड़े रखने हैं तो कुछ इस तरीके से फोल्ड करके रखें, ज़्यादा आएंगे। कभी-कभी हम कुर्ती को पहन लेते हैं, उसके बाद पता चलता है कि ये तो बहुत ज़्यादा लूज है और हमारे पास टाइम नहीं रहता है कि हम इसकी पूरी सिलाई करें। तो उसके लिए मैं आपको बहुत बढ़िया तरीका बताती हूँ जिससे आपका कुर्ती टाइट भी हो जाएगा और देखने में और भी अच्छा लगेगा, यानी इसका लुक भी चेंज हो जाएगा। तो सबसे पहले इसके आस्तीन को टाइट करते हैं। तो उसके लिए हमें इसके आस्तीन को उल्टा करना है और जहाँ से कंधा जुड़ा है ना, वहाँ के सिधाई में आप आस्तीन के सेंटर में एक सिक्का रख दें। उसके बाद हमें लेना है सुई धागा। तो आप चाहे तो यहाँ पर पेन या पेंसिल से निशान लगाकर उसके बाद सिलाई करें, या फिर सिक्के को इस तरीके से रखकर सिक्के के चारों तरफ हमें इस तरीके से छोटे-छोटे सिलाई कर देने हैं। तो ये मैंने इसको ऐसे घुमाते हुए कर लिया। सिक्के से थोड़ा सा दूर पर करिएगा, एकदम चिपका के सिलाई मत करिएगा। तो मैं इसे सिल लेती हूँ और सिलने के बाद हमें धागे को पूरा खींच लेना है। जब आप धागे को खींचेंगी तो जितना हमने सिलाई किया है पूरा एक जगह इकट्ठा हो जाएगा और सिक्का जो है वो कपड़े में अटक जाएगा।
उसके बाद आप इस तरीके से थोड़ा सा सिलाई कर दें ताकि सिक्का निकले नहीं, गिरे नहीं। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से सिलाई कर लिया है। अब मैं धागे को कट कर लेती हूँ और आस्तीन को सीधा कर लेती हूँ। उसके बाद आप देख सकती हैं कि कितना अच्छा डिज़ाइन बनके आ गया है। ये देखिए, अगर आप यहाँ पर दो से तीन सिक्के लगाकर इस तरीके से सिल देंगी तो बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनके तैयार होगा। अगर आपके पास बड़ा वाला बटन है तो आप यहाँ पर दो से तीन बटन भी लगा सकती हैं सिक्के के जगह पर। तो ये हमने इसको अच्छे से सिल दिया है और देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है। आस्तीन भी टाइट हो गया है। अब चलिए कुर्ती के कमर के साइज को भी कम करते हैं, यानी ढीला है तो उसे भी टाइट आप कर सकती हैं। तो उसके लिए हमें लेना है एक मेटल की चूड़ी। यहाँ पर हमें कांच की चूड़ी का इस्तेमाल नहीं करना है। अब चूड़ी को हम आगे की साइड में सेंटर में लगाएंगे, जहाँ से कमर रहता है वहीं पर, और सेम तरीके से हम सिलाई कर देंगे जैसे हमने सिक्के को सिल कर उसमें लगाया है, उसी तरीके से चूड़ी को भी हमें लगा लेना है। आप यहाँ पर रबड़ का इस्तेमाल नहीं करें, रबड़ लगाने से वो निकल जाता है और खुल जाता है। जब सिलाई रहेगा तो इस तरीके से खींचने के बाद भी ये नहीं निकलेगा। अगर आप रबड़ से इसे लगाएंगे तो कुछ इस तरीके से होगी हालत, यानी ये खींचने के बाद निकल जाएगा। तो कपड़ा पहनने के बाद थोड़ा बहुत इधर-उधर खींचा जाता है। अगर पहनने के बाद ये निकल जाए तो अच्छा नहीं लगेगा, तो आप इसे सिलाई करके ही लगाएं। जब भी हम सब्जी वगैरह बनाते हैं तो उसे इस तरीके से मिलाने के बाद हम उसके कलछी को इस तरीके से गैस चूल्हे पर ही रख देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करें। आप दाल सब्जी जो भी निकालें उसके बाद उसके चम्मच को एक प्लेट में रखें और प्लेट को आप गैस चूल्हे के ऊपर रख दें। बस इस तरीके से आप प्लेट के अंदर रखेंगे कि चम्मच को तो गैस चूल्हा गंदा नहीं होगा और इससे हमारा किचन देखने में भी अच्छा लगेगा और आपको एक्स्ट्रा सफाई भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आई होप आपको पसंद आया होगा। इस तरीके के पॉलीथीन में सब्जी, फ्रूट या कोई और चीज़ रखते हैं तो हम इस तरीके से दो गांठ लगाकर मजबूती से इसे रख देते हैं, मगर इस गांठ को खोलने में हमें ज़्यादा टाइम लगता है। कभी-कभी तो खुलता ही नहीं है तो हम पॉलीथीन को ही फाड़ देते हैं। तो आप गांठ इस तरीके से लगाएं, एक गांठ पूरा लगाना है और दूसरा गांठ आधा ही लगाना है, जिसे हम बोलते हैं डेढ़ गांठ लगाना। तो इस तरीके के पॉलीथीन में अगर सब्जी वगैरह आप रख रही हैं फ्रिज में तो इस तरीके से गांठ लगाएं, जल्दी खुलेगा।
जब सुई में धागा डालना होता है तो हर किसी की आंखें ख़राब ही हो जाती हैं। ऐसा लगता है कि सुई में तो धागा जा ही नहीं रहा है, कहीं हमारी आंखें तो नहीं ख़राब हो गई हैं। तो ऐसा कुछ नहीं रहता है। अगर एकदम पतली वाली छोटी सुई रहती है तो उसमें धागे को डालने में प्रॉब्लम ज़रूर होता है। तो अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होता है सुई में धागा डालने में तो उसके लिए आप इस छोटे से टिप को ट्राई कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है टूथपेस्ट। आप कोई भी टूथपेस्ट का यूज़ कर सकती हैं जो आप अपने घर में यूज़ करती हैं। और टूथपेस्ट को हमें इस तरीके से धागा के पॉइंट पर लगा देना है। अब इसे हम कुछ सेकंड के लिए रख देंगे ताकि ये सूख जाए। जब टूथपेस्ट अच्छे से धागे में सूख जाएगा तो धागे का जो किनारे का साइड है वो कड़क हो जाएगा। उसके बाद सुई में धागा एकदम आसानी से चला जाएगा कड़क होने के वजह से। तो चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं। जब भी हम कहीं बाहर घूमने जाते हैं कुछ दिनों के लिए तो बच्चों की कुछ कॉमन दवाइयाँ होती हैं जो हम साथ में लेके जाते हैं, जैसे सर्दी, खांसी, बुखार, उल्टी, इन सब दवाइयों को हम साथ में लेके जाते हैं क्योंकि बच्चों को जो दवा हम देते हैं वही उनको ज़्यादा सूट होता है। ये ज़्यादातर बच्चों में प्रॉब्लम होती है। तो कुछ लिक्विड वाली बॉटल की दवा का जो लीड रहता है यानी ढक्कन रहता है वो ढीला हो जाता है, यानी उसका जो चूड़ी है वो ख़राब हो जाता है, उसकी वजह से वो अच्छे से बंद नहीं होता है। तो अगर इसे कहीं लेके जाना है तो इसे अच्छे से बंद होना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए आप ले लें रबर बैंड और रबर बैंड को इस तरीके से घुमाते हुए इसमें लगा दें। इसके ऊपर जो उसकी चूड़ी है ना, उसी के बीच में हमें रबड़ को लगाना है। उसके बाद आप इसे बंद कर दें, बहुत ही अच्छे से टाइट बंद हो जाएगा। फिर आप इसे पर्स में रखिए, बैग में रखिए, बिल्कुल भी इसमें से दवा लीक नहीं होता है। एक बार ट्राई करके देखिएगा, पसंद आएगा। तो फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको बहुत ही यूजफुल लगा होगा। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.